Hello everyone, welcome to the SSC Adda 24/7। Guys, एक बहुत ही इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन भी है कि अगर आप KVS के बारे में मतलब सीरियस हैं और इस लास्ट टाइम का यूटिलाइजेशन ले रहे हैं या कर रहे हैं या रिवीजन आप कर रहे हैं लेकिन टेस्ट नहीं दे रहे हैं, तो ये आपके लिए बहुत ही महत्वपूर्ण खबर भी है कि आज अपनी जो भी टेस्ट सीरीज है उसके ऊपर 22% का डिस्काउंट चल रहा है। तो KVS के लिए सारी की सारी पोस्टों के लिए भी है, तो कूपन कोड Y400S use करके आप एनरोल कर सकते हैं। और अभी भी आपके पास में मौका है, उस टेस्ट सीरीज को आप अपने सिलेक्शन में कह सकते हैं सारथी के रूप में भी यूज ले सकते हो। तो सभी का बहुत बहुत हार्दिक स्वागत, अर्थर शर्मा साहब, विपिन जी, हर्षराज जी। चलिए आज के सेशन को लाजवाब बनाते हैं और मेरी ऐसी इच्छा है कि आप सब लोग हैं जो इन सभी क्वेश्चंस का आंसर दे तो बड़ा ही मजा आएगा। चलिए गाइज बात करते हैं, what need to be done to save a Word document as a web page, है ना। क्या वर्ड डॉक्यूमेंट को वेब पेज के रूप में आप सेव कर सकते हैं क्या, पहले तो ये बताइए। और आपने देखा होगा कि वर्ड डॉक्यूमेंट में जो बाय डिफॉल्ट व्यू होता है वो प्रिंट लेआउट व्यू होता है, प्रिंट लेआउट व्यू होता है जैसा कि आपने देखा। एक होता है रीड मोड, है ना, एक होता है रीड मोड और दूसरा कौन सा होता है जी, तीसरा होता है आपके वेब लेआउट, है ना। तो वेब रूप में आपको सेव करना है तब आपको क्या करना है, must have the above graphic and link, या उपयुक्त ग्राफिक और लिंक को रखना पड़ेगा, नहीं जी। The document has to be saved in text format, ना जी, है ना। और save the URL using web browser as a editor, नहीं जी। सेव एज HTML, बिल्कुल यही आपका उत्तर होगा। मैंने क्रॉस लगा दिया जबकि यहाँ पर टिक मार्क करना था। डी आंसर आपका बिल्कुल यहाँ पर क्या होगा, राइट आंसर होगा। आपको उस डॉक्यूमेंट को HTML के रूप में सेव करना पड़ेगा। आप F12 यूज करके सेव एज के थ्रू भी आप इस काम को कर सकते हैं। जैसे आप सेव एज करेंगे तो आपके पास में नीचे और भी वेरियस फॉर्मेट में सेव करने का ऑप्शन आपको मिलता है। तो डी आंसर आपका यहाँ पर क्या होगा जी, राइट आंसर होगा। सेकंड नंबर का कौन आंसर बताएंगे जी, देखें। There is a software commonly available on the internet to repair known software bugs free of charge, है ना। ज्ञात सॉफ्टवेयर बग को रिपेयर करने के लिए इंटरनेट पर सामान्यतः बिना प्रभार के मिलने वाला सॉफ्टवेयर है, वो क्या वर्जन है या पेज है या ट्यूटोरियल है या FAQ है, क्या है जी बताओ, जल्दी जल्दी बताओ। देखें एक बार सभी गाइज है जो प्लीज सेशन को लाइक और शेयर कर दीजिए, सेशन को लाइक और शेयर कर दीजिए बहुत ही बढ़िया तरीके से। जल्दी बताइए, देखिए जल्दी फटाफट फटाफट बताइए, फटाफट देखें जल्दी जल्दी बताइए।
बहुत ही बढ़िया सा और बहुत ही प्यारा सा क्वेश्चन है, कौन बताएगा? बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है, है ना। चलिए क्या आंसर दोगे यहां पर? बी आंसर दे रहे हैं, very good very good very good, page is the right answer, very good very good, बहुत ही बढ़िया करेक्ट आंसर दिया आपने। पेच है वो आप इसके द्वारा आप क्या कर सकते हैं, जो भी बग है उन सबको क्या कर सकते हैं आप ठीक कर सकते हैं। ट्यूटोरियल के द्वारा आप ठीक थोड़ी करोगे। एफ ए की, एफ ए क्यू की फुल फॉर्म बताइए कोई सभी साथी, एफ ए क्यू की फुल फॉर्म बताइए फटाफट जल्दी जल्दी क्विकली। भाई ट्यूटोरियल के द्वारा आप फ्री ऑफ चार्ज कोई किसी भी सॉफ्टवेयर को रिपेयर थोड़ी कर सकते हैं जो उसके अंदर बग आते हैं। गलत उत्तर बता रहे हैं आप सभी साथी। एफ ए क्यू की फुल फॉर्म बताइए, एफ ए क्यू की, ये, ये भी कई बार पूछा जाता है, इसकी फुल फॉर्म बताइए। देखिए फ्रिक्वेंटली आस्क क्वेश्चन बोलते हैं जनरली, आप जब भी कोई किसी इंफॉर्मेशन के बारे में जानकारी लेना चाहते हैं तो एफ ए क्यूज आपको मिलते हैं। DOS mean in the terminology of cyber law. Cyber law में साइबर लॉ की शब्दावली है, इसमें डोस का क्या अर्थ है? देखो एक डोस का अर्थ तो आप डिस्क ऑपरेटिंग सिस्टम के नाम से जानते हैं, डिस्क ऑपरेटिंग सिस्टम, लेकिन यहां पर दूसरा डोस है उसके बारे में आपसे पूछा गया, वो भी साइबर लॉ के अंदर डोस का पूरा नाम क्या होगा? नहीं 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 नहीं, टेक्नोलॉजी से रिलेटेड करंट अफेयर नहीं आता है। Frequently asked question, very good very good, good afternoon, very good afternoon. Disk operating system होता है, लेकिन यहां पर <laughs> मैं साइबर लॉ के अंदर पूछ रहा हूं, है ना, तो यहां पर गड़बड़ी हो सकती है कई दोस्तों के, है ना। एक मिनट, थोड़ा सा माइक में प्रॉब्लम है, वायर आ गया। हम्म, ओके चलिए, डिस्क ऑपरेटिंग सिस्टम गलत है, इसे बोलते हैं डिनाइल ऑफ सर्विस, है ना। किसके अंदर डिनाइल ऑफ सर्विस क्या होता है कि जब ट्रैफिक है वो ज्यादा बढ़ जाता है, है ना, नेटवर्क में ट्रैफिक ज्यादा बढ़ जाता है तो वो किस कंडीशन की तरफ गोज होता है, डिनाइल ऑफ सर्विस की तरफ, है ना। ये बताइए, देखें, a program which has the ability to infect other program and which can spread to other program by making copies of itself is called, किस नाम से जाना जाएगा भाई? जल्दी बताइए, देखें फटाफट क्विकली, कौन बताएगा जी इसका राइट आंसर? देखें <clears throat> जल्दी जल्दी फटाफट। ए आंसर बता रहे हैं, नहीं जी इसमें ए नहीं होगा, इसका क्या होगा? Okay very good very good, worm नहीं होता है, वॉर्म नहीं, वायरसेस आपको दिखाई दे रहा होगा शायद, है ना, वायरसेस, है ना। वायरस की फुल फॉर्म क्या होगी जी? वायरस की फुल फॉर्म, ट्रोजन है वो पार्ट है वायरस का, तो प्राइमरी तो वायरस है, तो यहाँ पर वायरस आंसर दीजिए आप। और वायरस की फुल फॉर्म क्या देने वाले हैं जी आप, जल्दी बताइए वायरस की फुल फॉर्म, इसकी फुल फॉर्म बताइए। एग्जाम में ये भी पूछा जाता है फुल फॉर्म, वायरस की फुल फॉर्म कौन बताएगा जी सबसे पहले? Consider the following statement and select the correct answer from code given below. यहां पर जो नीचे कोड दे रखे हैं उसमें से आपको जो भी इंफॉर्मेशन दी गई है उसके बारे में आपको राइट आंसर है वो सेलेक्ट करना पड़ेगा। वायरसेस दे रहे हैं, very good very good very good very good. चलिए ये बोल रहा है proxy server provide TCP and IP address. TCP mean transmission control protocol, IP mean internet protocol. क्या मैं सही बोल रहा हूं बताइए अविनेश कुमार जी? वायरसेस ठीक है। नेक्स्ट है proxy server forward requested request receive from client to other server. हाँ, vital resources information under sizes, बिल्कुल सही आंसर दिया है आपने वायरस की फुल फॉर्म का, वेरी गुड आंसर। तो यहां पर दो स्टेटमेंट दिए गए हैं, उन कथनों पर विचार करना है और सही उत्तर आपको चुनना है कि प्रॉक्सी सर्वर टीसीपी और आईपी एड्रेस उपलब्ध कराता है, ये तो करवाता है, बिल्कुल सही बात है। और प्रॉक्सी सर्वर क्लाइंट से प्राप्त अनुरोध को अन्य सर्वर को अग्रेषित करता है, यह भी बिल्कुल सही बात है। तो फर्स्ट एंड सेकंड दोनों ही है, वो क्या है आपके करेक्ट है, both both very good very good answer दिया है आप सभी ने। S W A N is under the national e governance plan. National e governance plan के अंतर्गत एस डब्ल्यू एन का पूरा रूप क्या है या किस रूप में इसे जाना जाता है? क्विकली आंसर दीजिए, देखें फटाफट। सबसे पहले किसका राइट आंसर आता है देखें जल्दी जल्दी। ओनली टू क्यों भाई? <laughs> हैं जी, A and B both, very good very good answer, very good. बताइए कि JSA का एडमिट कार्ड आया है? <clears throat> एक बार आप जो भी आपके रिलेवेंट आईडी पासवर्ड है उससे आप चेक कर सकते हैं, आप चेक करते रहिए, है ना, मैं तो कहता हूं, क्योंकि इसमें देखो जी जिस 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 अकॉर्डिंग आपके एग्जाम होगा उस अकॉर्डिंग आपके एडमिट कार्ड आपको देखने को मिलेंगे। स्टेट वाइड एरिया नेटवर्क के रूप में इसे जाना जाता है, स्टेट वाइड एरिया नेटवर्क के रूप में जाना जाता है। नेक्स्ट है a private network use exclusively by a company's employee in one location, है ना, एक किसी कंपनी के कर्मचारी द्वारा एक ही स्थान में उपयोग किया जाने वाला अनन्य रूप से निजी नेटवर्क होगा। कौन सा, किस रूप में जाना जाएगा? अभी नहीं आया, बिल्कुल सही बोल रहे हैं, अभी नहीं आया है। जैसे आएगा तो आपको सबसे पहले अपनी टीम में से कोई ना कोई साथी है वो आपको जरूर आगाह करेगा, है ना। तो एडमिट कार्ड को लेकर के आप चिंता मत कीजिए, दिन में एक बार चेक कर लीजिए, इसमें कोई बड़ा टास्क नहीं है। आप अपने प्रिपरेशन और रिवीजन के ऊपर फोकस कीजिए। ए उत्तर बता रहे हैं इंटरनेट नहीं जी, ये बोल रहा है किसी कंपनी के कर्मचारी द्वारा एक ही स्थान में उपयोग, भाई local area network, LAN, local area network is the right answer, है ना।
अर्पानेट तो क्या हो गया, advance research project agency network हो गया आपका, ये तो इंटरनेट का फर्स्ट नेटवर्क हो गया, वाइड एरिया नेटवर्क है वाइडली, है ना। What word is letter G use for in the spectrum, है ना, जी है उसका क्या मीनिंग होगा, जी शब्द किसके लिए प्रयुक्त किया जाता है? Local area network. Very good Bhanu Pratap ji, Shiv Kumar ji, बहुत ही बढ़िया उत्तर दे रहे हैं आप सभी दोस्त, very good very good very good very good. चलिए इसके बारे में बताइए, बताइए फटाफट फटाफट बताइए। देखें यहां पर जी का क्या मतलब होगा, ग्लोबल गवर्नमेंट या जनरेशन या गूगल या उपरोक्त सभी। बिल्कुल करेक्ट आंसर दिया आपने, जनरेशन होगा, जनरेशन है ना, two G, three G, four G, five G, अभी फाइव जी का मामला चल रहा है आपको पता है तो, है ना। चलिए, which of the following is included in system software, system software में कौन कौन शामिल है? देखो ये तो है ही है, इसके अलावा मैं और भी आपको बताता हूं सिस्टम सॉफ्टवेयर में कौन कौन से सॉफ्टवेयर लिए जाते हैं। ऑपरेटिंग सिस्टम, कई बार है जो ये ऑपरेटिंग सिस्टम है ना, ऑपरेटिंग सिस्टम है वो सिस्टम सॉफ्टवेयर का ही पार्ट है। Device driver, device driver, device drivers system software है ना, utility software, utility software, utility software, उसके अलावा आपके क्या, language translator, language translator, translator, language translator है ना। तो ऑल बता रहे हैं यहाँ पर, बिल्कुल सही बता रहे हैं, ऑल ऑफ अबो है ना। ये लिंकर, डिबगर, लोडर, कंपाइलर, ये सारे के सारे किसके पार्ट हैं, आपके सिस्टम सॉफ्टवेयर के ही पार्ट के रूप में जाने जाते हैं। वेरी गुड। नेक्स्ट है the mouse technique use to access the property of object is, है ना, माउस टेक्निक है जिसमें ऑब्जेक्ट की प्रॉपर्टी एक्सेस करने के लिए यूज की जाने वाली माउस टेक्निक है। इसके लिए आपको मुझे शॉर्ट की भी बतानी पड़ेगी, इसके लिए मुझे आपको शॉर्ट की भी बतानी पड़ेगी। शॉर्ट की क्या रहने वाली है, जल्दी बताइए, देखिए फटाफट क्विकली, जल्दी जल्दी। सबसे पहले किसका उत्तर आएगा जी? ऑब्जेक्ट की प्रॉपर्टी एक्सेस करने के लिए माउस की जो यूज की जाने वाली टेक्निक है राइट क्लिक है, बिल्कुल सही बताया आपने, राइट क्लिक है, राइट क्लिकिंग आपका बिल्कुल करेक्ट आंसर है। मुझे शॉर्ट की से वाकिफ करवाइए, right clicking, very good. Short key बताइए, देखें शॉर्ट की के बारे में बताइए फटाफट। शॉर्ट की के बारे में कौन बता रहे हैं जी आप में से? कोई नहीं बता रहा है ना, चलिए मैं बताता हूं। Shift plus F ten, shift plus F ten, है ना। और एक डायरेक्ट, एक, एक डायरेक्ट प्रॉपर्टी भी, प्रॉपर्टी भी आप एक्सेस कर सकते हैं। उसके लिए अभी अपकमिंग क्वेश्चन आ रहा है, अपकमिंग क्वेश्चन है, डायरेक्ट भी आप कर सकते हैं, है ना। डायरेक्ट कंट्रोल प्लस आर नहीं रे बेटा, <laughs> कंट्रोल प्लस आर की प्रॉपर्टी देख रहे हैं ना, राइट क्लिक देख रहे हैं तो कंट्रोल प्लस आर ले लो सर आप, हैं। Which of the following is the function of operating system? Operating system के इसमें से फंक्शन है वो कौन सा आपको दिखाई दे रहा है। एक और डायरेक्ट भी एक्सेस करने के लिए एक शॉर्ट की है, है ना, वो अभी क्वेश्चन आएगा, मैं पहले नहीं बताऊंगा, मैं आपसे जानना चाहता हूं, अगर हो सकता है कि वैसा क्वेश्चन एग्जाम में आ जाए तो फिर हवा ही नहीं लगेगी अपने तो, है ना। और हवा तो लगनी चाहिए ना, ऐसा नहीं है कि हवा नहीं लगे। बिल्कुल जी, चलिए जी, क्या रिप्लाई नहीं कर रहे हैं जी कुलदीप जी, क्या बोलना चाह रहे हैं? एक बार कुलदीप जी ने कोई क्वेश्चन पूछा है क्या? एग्जाम सिटी कब आएगी? तीस मिनट की क्लास में शुरू से लेके अब तक एग्जाम सिटी के बारे में ही बात कर रहे हैं बेटा। अब पढ़ाई के ऊपर ध्यान दो, दिन में एक बार चेक कर लो आईडी पासवर्ड से, है ना। तीस मिनट की क्लास मिलती है। मेमोरी मैनेजमेंट है ना, ये करता है operating system. Access to input output device ये भी करता है, कंट्रोल एक्सेस टू फाइल, सारे के सारे काम हैं वो ऑपरेटिंग सिस्टम के द्वारा किए जाते हैं। Dash is in an example of input device, इनमें से कौन सा है जो इनपुट डिवाइस का एग्जाम्पल है? इनपुट डिवाइस का एग्जाम्पल है। इसमें कुछ एरर भी है क्वेश्चन में, आप बताइए मुझे क्या एरर है। देखें एरर क्या है इसमें, बताइए फटाफट जल्दी जल्दी। कंट्रोल प्लस आर है वो देखो जी वर्ड के अंदर राइट अलाइनमेंट करता है आपके, बेसिकली आपने देखा होगा वर्ड के अंदर राइट अलाइनमेंट का काम है बेसिकली उसके द्वारा किया जाता है, है ना। बाकी आप डेस्कटॉप के ऊपर तो कंट्रोल प्लस आर कोई काम करेगा ही नहीं जी, है ना जी। बिल्कुल जी, डी बी डी बी बता रहे हैं। देखो यहाँ पर एक जो एरर है वो ये है, कीबोर्ड भी है माउस भी है, तो यहाँ पर ए और सी आना चाहिए था। यहाँ पर क्या आना चाहिए था? ए और सी आना चाहिए था, ए और सी, है ना, ए और सी आना चाहिए था। कीबोर्ड एंड माउस, हाँ ये गलती है इसमें, है ना। Which of the following is the fastest, है ना, इनमें से सबसे तेज कौन है? सबसे तेज कौन है? अगर मेमोरी की बात करें तेजी के अंदर, है ना, चलो ऐसे डायग्राम नहीं बनाएंगे, है ना। सबसे तेज, सबसे तेज है रजिस्टर, सबसे तेज है रजिस्टर, फिर उससे तेज है केस, फिर उससे तेज है आपके रैम, उससे कम तेज, कम तेज बता रहा हूं, रोम कम तेज है हार्ड डिस्क, है ना। ये तो आपके स्पीड इंक्रीज वाला मामला है, स्पीड इंक्रीज, है ना। और ये है आपके स्टोरेज, स्टोरेज है, स्टोरेज है वो सबसे ज़्यादा है, वो आपके किसका होता है? हार्ड डिस्क का, रोम का, रैम का, केस का, रजिस्टर का, है ना। तो इस टाइप से देख सकते हो आप। तो यहाँ पर करेक्ट आंसर क्या आएगा आपके? कैश मेमोरी आएगा। ए उत्तर आपका बिल्कुल सही आंसर होगा। वेरी गुड, कैश, Very good very good. Next है, every web address is actually a series of a number commonly called. प्रत्येक वेब एड्रेस वास्तव में संख्या की एक श्रृंखला है जिसे आमतौर पर क्या कहा जाता है? जिसे आमतौर पर क्या कहा जाता है जी? जल्दी बताओ जी। ए उत्तर दे रहे हैं, वेरी गुड। केश मुस्कान जी गुप्ता साहब, शिव कुमार जी वेरी गुड, सनी साहब बहुत ही बढ़िया लाजवाब उत्तर दे रहे हैं जी आप। <coughs> प्रत्येक वेब एड्रेस वास्तव में संख्या की एक श्रृंखला है जिसे आमतौर पर आप डोमेन नेम कहते हैं, यूआरएल कहते हैं या एचटीटीपी कहते हैं या आईपी एड्रेसेस के नाम से जानते हैं। किस नाम से जानते हैं जी? डोमेन। अरे भाई वेब एड्रेस डोमेन नेम होते हैं क्या जी? डोमेन होते हैं क्या जी? कैसी बातें कर रहे हैं हम लोग हैं? आईपी एड्रेसेस है। प्रत्येक जो web, every web address is actually a series of number commonly called as a IP addresses, है ना। यूआरएल होता है यूनिफॉर्म रिसोर्स लोकेटर, है ना, एड्रेस हो गया वो आपके, है ना। <coughs> बिल्कुल जी। Storage stores data temporary and pass it on instruction from the control unit. अस्थायी रूप से डेटा को स्टोर करता है और कंट्रोल यूनिट द्वारा निर्देशन पर इसे पास करता है। कौन करता है जी? कौन करता है? एड्रेस या रजिस्टर या नंबर या मेमोरी, किसके द्वारा किया जाता है जी? जल्दी बताइए क्विकली, फटाफट आंसर आने दीजिए भाई। निवेदिता जी क्या बोलना चाहते हैं? बिल्कुल जी सर, एमएस ऑफिस के क्वेश्चन कब आएंगे? अभी आने वाले हैं, अभी आने वाले हैं। इसके जस्ट बाद एमएस ऑफिस के क्वेश्चन आने वाले हैं। कितने नंबर से आने वाले हैं जी मैं बता देता हूं जी आपको। ये 18 के बाद ऑलमोस्ट है जो एमएस ऑफिस से रिलेटेड रिलेटेड ही क्वेश्चन है। 18 के बाद, 18 के बाद है वो एमएस ऑफिस से रिलेटेड क्वेश्चन है। डोंट वरी गाइस, है ना। मेमोरी नहीं होगा आपके, टेम्परेरी एंड ये इंस्ट्रक्शन पास करता है, बेसिकली रजिस्टर का काम है ये, मेमोरी का काम नहीं है। किसका काम है? रजिस्टर का। बिल्कुल सही आंसर बताया आपने। Buffer for real time traffic dash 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 are necessary, है ना। वास्तविक समय यातायात के लिए बफर है, कैसा होना चाहिए? रिकॉर्डिंग होना चाहिए या प्लेबैक होना चाहिए या शॉर्टिंग या ब्रॉडकास्टिंग टाइप से होना चाहिए, है ना। तो बताइए गाइस जल्दी जल्दी क्विकली, जल्दी जल्दी फटाफट आंसर दीजिए। देखो रियल टाइम बफर वो रियल टाइम ट्रैफिक के लिए आपके प्लेबैक होना चाहिए, है ना। क्या होना चाहिए? प्लेबैक या रियल टाइम वास्तविक समय के लिए यातायात के लिए बफर है वो आपके कैसा होना चाहिए? प्लेबैक होना चाहिए, जैसे अभी यूट्यूब पे है, जैसे अभी यूट्यूब के ऊपर है, है ना। थ्रू द स्ट्रीमिंग स्टोरेज के द्वारा, थ्रू द स्ट्रीमिंग स्टोरेज के द्वारा आपके जो बफर है, जैसे कि यूट्यूब में क्या होता है कि ये अभी स्टूडियो है आपके, है ना, ये ये मैं थोड़ा समझाना चाहता हूँ, और ये बफर एरिया है, ये बफर एरिया है और ये आप है, ये आप है। तो यहाँ से स्टूडियो से यहाँ पर आके आके जैसे जैसे डेटा सेव होगा, जैसे जैसे वैसे वैसे ही आपको भेजा जाएगा, यानी कि प्लेबैक है ना, जिस हिसाब से चल रहा है उसी हिसाब से आपके ब्रॉडकास्टिंग, तो जैसे जनरली ट्रांसमिशन हम करते हैं, है ना, ब्रॉडकास्ट करते हैं किसी चीज़ को, रिकॉर्डेड होता है या लाइव भी ब्रॉडकास्टिंग होती है, लेकिन रियल टाइम के लिए आप जो बफर का यूज लिया जाता है वो प्लेबैक का, जिस हिसाब से चलता रहेगा उसी के अकॉर्डिंग आगे भेजा जाएगा, है ना। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने है, audio and video refer to on demand request for compress audio and video file, है ना। तो वो ये दोनों क्वेश्चन एक दूसरे से मिलते जुलते ही हैं। ऑडियो वीडियो संपीड़ित ऑडियो वीडियो फाइलों के लिए ऑन डिमांड अनुरोध को संदर्भित करता है। तो आप यूट्यूब पे देखते हैं जनरली, मान लो कि लाइव नहीं रिकॉर्डेड भी देखते हैं, तो जिस हिसाब से वो स्टोर होता जाएगा उसी हिसाब से स्ट्रीम होता जाएगा, तो इसे बोलते हैं स्ट्रीमिंग स्टोरेज। या लाइव के कॉन्सेप्ट में भी यही लागू होती है चीज, है ना, लाइव के कॉस्ट बिल्कुल लाइव स्ट्रीमिंग नहीं होगा, लाइव जरूरी नहीं है कि सारे लाइव ही हो, आप देखते हो ना जब भी वीडियो तो आगे है वो ऑटोमेटिकली क्या होता जाता है, स्टोर होता जाता है, है ना। ये आपके एमएस ऑफिस का क्वेश्चन है। What is the function of drop cap in MS Word? MS Word में ड्रॉप कैप का क्या कार्य है? ड्रॉप कैप का streaming storage, very good very good very good very good. Drop cap का क्या कार्य है जल्दी बताइए, देखें ड्रॉप कैप का। It does not allow the use of capital letter in the document, नहीं जी, ये तो आपको डॉक्यूमेंट के अंदर <clears throat> बड़ा अक्षर करने की अनुमति देता है, तो ऐसा तो नहीं है। It convert the first letter of each word is upper case, नहीं जी। It allow you to start a paragraph with large dropped initial capital letter, ये आपको पहले बड़े ड्रॉप इनिशियल कैपिटल लेटर से पैराग्राफ शुरू करने की अनुमति देता है। तीन नंबर उत्तर है वो आपका बिल्कुल करेक्ट आंसर होगा, सी सी है वो आपका बिल्कुल करेक्ट आंसर होगा। ड्रॉप कैप है वो आप इंसर्ट मेन्यू से, इंसर्ट मेन्यू से भी अप्लाई कर सकते हैं, इंसर्ट मेन्यू से, है ना। The maximum zoom percentage in MS PowerPoint is, है ना, एमएस पावर पॉइंट में मैक्सिमम जूम परसेंट कितना होता है जी? देखो जी एमएस वर्ड की बात करें, एमएस वर्ड की, तो एमएस वर्ड में होता है मैक्सिमम 500 परसेंट, है ना। और एमएस एक्सेल की बात करें, एमएस एक्सेल की या एमएस पावर पॉइंट की, एमएस पावर पॉइंट की, तो इन दोनों के अंदर ही होता है जी 400 परसेंट। कितना हो जाता होता है जी? 400 परसेंट होता है, 400 परसेंट, है ना। तो यहाँ पर एमएस पावर पॉइंट के बारे में पूछा है तो करेक्ट आंसर क्या लगाएंगे जी हम?
400% लगाएंगे जी, very good. Compiler in computer system is, compiler क्या है? वैसे कंपाइलर है वो लैंग्वेज ट्रांसलेटर है, कंपाइलर है वो बेसिकली लैंग्वेज ट्रांसलेटर के रूप में यूज लिया जाता है, सिस्टम सॉफ्टवेयर की कैटेगरी में आता है। तो ये पैकेज है या प्रोग्राम है या प्रोसेस है या एप्लीकेशन है? तो ये अपने आप में एक प्रोग्राम है, ये अपने आप में क्या है, एक प्रोग्राम है जो कि सिस्टम प्रोग्राम की कैटेगरी के अंदर आता है, प्रोग्राम है। What is the insertion of a row and column in a spreadsheet? Spreadsheet में एक रो और कॉलम का ये इंटरसेक्शन है वो क्या कहलाता है? जल्दी बताइए जी, किस रूप में जाना जाएगा? क्विकली फटाफट फटाफट आंसर आने दीजिए जी, किस रूप में जाना जाएगा जी? फटाफट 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 जल्दी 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 जल्दी। KVS, अच्छा अच्छा लो था तो कोई बात नहीं, ये लो क्वेश्चन लो जी। वर्कशीट नहीं, वर्कशीट गलत हो जाएगा जी, है ना। सेल के रूप में जाना जाता है, किस रूप में जाना जाता है जी? सेल के रूप में। सेल, वर्कशीट गलत बता रहे हैं जी आप, है ना। What is the process of making movement of a still image, है ना। एक स्थिर इमेज को मूवमेंट में बनाने की जो प्रोसेस है वो किस रूप में जानी जाएगी? पावर पॉइंट का क्वेश्चन है, अच्छा क्वेश्चन है, बताइए जी जल्दी क्विकली फटाफट। सबसे पहले कौन आंसर देगा जी इसका? स्थिर इमेज को मूवमेंट बनाने की जो प्रोसेस है किस रूप में जानी जाएगी जी? जल्दी जल्दी कौन आंसर देगा? फटाफट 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 देखें। बीएमजी नहीं जी, नहीं जी, एनिमेशन के रूप में जानी जाएगी, एनिमेशन, है ना। ट्रांजिशन क्या होता है? वे ऑफ प्रेजेंटेशन ऑफ एक स्लाइड, है ना। एक किसी स्लाइड के प्रेजेंट होने का जो तरीका होता है वो ट्रांजिशन के रूप में जाना जाता है। और जो इमेज है वो स्थिर है, उसको घुमाना है तो एनिमेशन आपको लगाना पड़ेगा। जो मैं प्रॉपर्टी के बारे में क्वेश्चन पूछ रहा था वो यही वाला है। Which of the following keyboard shortcut is used to view the properties of a selected object? Keyboard shortcut एक सेलेक्टेड ऑब्जेक्ट की प्रॉपर्टी को देखने के लिए प्रयोग किया जाता है। कौन सा शॉर्टकट है जो बेसिकली प्रयोग किया जाता है, बताइए जी जल्दी जल्दी फटाफट क्विकली। सबसे पहले किनका उत्तर आएगा जी?
बताइए जी। Good afternoon. Alt plus enter is the right answer, alt plus enter is the right answer, बिल्कुल सही बताया है। और कौन से साथी ने बताया है? श्रवण कुमार जी ने बताया है। डी उत्तर सही है। कंट्रोल प्लस एंटर है वो तो आपके बेसिकली वर्ड के अंदर पेज ब्रेक के लिए अपन देते हैं, हैं? स्कैनर स्कैन्स, स्कैनर है वो स्कैन करता है। अगर किसको, किसी को प्रैक्टिकली भी देखना है तो मैं प्रैक्टिकली भी दिखा सकता हूं। जैसे ये है, है ना, इसकी प्रॉपर्टीज मुझे देखनी है, है ना, तो अल्ट्रल प्लस एंटर ये प्रॉपर्टी आ गई इधर देखो, ये डायरेक्ट इसकी प्रॉपर्टी आ गई, है ना। क्लास कब तक खत्म होगी? क्लास है वो ढाई बजे तक खत्म हो जाएगी जी। ओके चलिए, स्कैनर है वो स्कैन करता है पिक्चर टेक्स्ट या बोथ पिक्चर एंड टेक्स्ट, तो बोथ पिक्चर एंड टेक्स्ट दोनों को ही क्या करता है, स्कैन करने का काम करता है। सी ऑप्शन बिल्कुल राइट आंसर है आपका। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, ये देखो ये बीच में आ गया, इसको भगाना पड़ेगा, इसको भगाना पड़ेगा जी हाँ। ये बताइए, ये बताइए, the back space key is most often used for, है ना, बैक स्पेस की है वो प्राय किसके लिए प्रयोग की जाती है? कर्सर के दाएं एक करेक्टर को डिलीट करने के लिए, बाएं ओर एक करेक्टर को डिलीट करने के लिए, या ऊपर या नीचे के? बिल्कुल जी बताइए देखें। B left, very good very good, है ना, बहुत थोड़ी होगा जी, है ना। अगर लेफ्ट साइड के, है ना, लेफ्ट साइड की अगर बाएं तरफ के आपको डिलीट करना है तो आप बैक स्पेस यूज लेते हैं, तब आप क्या लेते हैं, बैक स्पेस यूज लेते हैं, बैक स्पेस। और अगर राइट साइड का, है ना, तो डिलीट बटन यूज लेते हैं, राइट साइड का करना है तो डिलीट बटन का यूज लेते हैं। हम्म बिल्कुल जी, लेफ्ट, वेरी गुड। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। ये बताइए जी देखें, an email account has a storage area which is often called, है ना, ईमेल खाते में स्टोरेज एरिया होता है जिसे अक्सर बोला जाता है, किस नाम से जाना जाता है जी बताइए जी, जल्दी बताइए, जल्दी बताइए, जल्दी क्विकली फटाफट देखें। सबसे पहले कौन आंसर देगा जी? Right, very good very good very good very good, बहुत ही बढ़िया, बहुत ही। Mail box is the right answer, very good. Mail box है वो आपके बेसिकली स्टोरेज एरिया के रूप में जाना जाता है, बिल्कुल करेक्ट आंसर बताया। अटैचमेंट है वो तो आपके एक प्रोसेस है किसी डॉक्यूमेंट को अटैच करना, उसके अंदर कोई भी चीज़ है वो आपके स्टोरेज के रूप में नहीं मिलेगी आपको। पब्लिशिंग और मेकिंग अवेलेबल एनी वेबसाइट और web page on the internet is called, आप किसी भी वेबसाइट या वेब पेज को इंटरनेट पर पब्लिश या उपलब्ध कराने को क्या कहोगे, किस रूप में जानोगे जी?
किस रूप में जाना जाएगा जी, जल्दी बताइए जी, फटाफट फटाफट। मेल बॉक्स, वेरी गुड। किस रूप में जाना जाएगा जी? ए आंसर वेब सर, सर्फिंग है, नहीं जी, गूगलिंग या ये सर्चिंग होना चाहिए था, यहाँ पर मिसप्रिंट हो गया, लेकिन वो तो डी ऑप्शन है आपका, है ना, वेब होस्टिंग के रूप में जाना जाएगा जी, वेब सर्फिंग नहीं होगा। किसी भी वेबसाइट या वेब पेज को इंटरनेट पर पब्लिश करवा रहे हो या उपलब्ध करवा रहे हो, है ना, आप क्या कर रहे हो, पब्लिश कर रहे हो या आप बना रहे हो, है ना, उसकी प्रेजेंस, तो आप वेब होस्टिंग कर रहे हैं, आप होस्ट कर रहे हो उसे, आप क्या कर रहे हो, वह होस्ट कर रहे हो, है ना। ये बताइए, लास्ट क्वेश्चन है आज का, आज का लास्ट क्वेश्चन। सबसे पहले कौन बताएगा जी इसका राइट आंसर? सबसे पहले किसका आएगा जी राइट आंसर? डी है, okay sir, web hosting, very good sir. वे व्हाट्स वेब सर्फिंग? जब आप घूमते हो ना, मतलब गार्डन वार्डन जाते हो, है ना, तो सर्फिंग हो गया वो एक तरीके से, वेब विजिट की आपने, है ना। What is the shortcut key to display the save as dialog box in M S Word? तो उसके लिए शॉर्टकट की क्या है? एफ ट्वेल्व की है। उसके लिए शॉर्टकट की क्या है? एफ ट्वेल्व की है। हाँ, अब मैं एक और चीज़ बताना चाहता हूँ कि अभी भी जो टेस्ट सीरीज को मिस कर रहा है उनके लिए आज एक मौका भी है। 22% का डिस्काउंट चल रहा है आप सब लोगों के लिए टेस्ट सीरीज के ऊपर। अड्डा 24/7 की मोबाइल एप्लीकेशन आप डाउनलोड कीजिए और वहां पर आप एसएससी कैटेगरी के अंदर जाओगे तो KVS नॉन टीचिंग का ऑप्शन आपको मिलेगा और टेस्ट सीरीज है आपके जूनियर सेक्रेटेरियल, सीनियर सेक्रेटेरियल और आपके किसके लिए, एएसओ के लिए और स्टेनोग्राफर के लिए, इन सब के ऊपर डिस्काउंट चल रहा है 22% का। Coupon code buy now click करेंगे और कूपन कोड में बताता हूं आपको Y four hundred S, Y four hundred S जैसे आप अप्लाई करेंगे तो ये आपको दो सौ तैंतीस रुपये में मिल जाएगी। 22% का आपको मैक्सिमम डिस्काउंट मिल रहा है आज, है ना। ये लास्ट मौका है, Y four hundred S coupon code आप यूज कीजिए। और सर कंप्यूटर बिल्कुल नहीं आता है, कैसे एंड कहाँ से प्रिपेयर करें, ये आज आप बड़े जल्दी आए हैं प्रियांशी जी, है ना, बहुत जल्दी आ गए आप अभी भी, है ना, ठीक है। एफ फाइव की के बारे में क्या बोल रहे हैं, एफ फाइव है वो आपके बेसिकली फंक्शन की के अंदर वर्ड में अलग और एक्सेल में अलग और पावर पॉइंट में अलग है, जो इसके बारे में मैंने कई बार बताया है आपको, है ना। और बाकी जितने भी हमारे कोर्सेज है, है ना, उन सब के ऊपर भी आपको, जैसे एसएससी के है, इन सब के ऊपर भी एक्स्ट्रा डिस्काउंट कब मिलेगा, कूपन कोड Y400 use करेंगे तो, जैसे ये यूज करेंगे तो आपको एक्स्ट्रा डिस्काउंट मिलेगा, है ना। तो चलिए आज के लिए इतना ही, मिलते हैं कल फिर पुणे। तो thank you, thank you everyone, और मिलते हैं कल फिर पुणे। Thank you very much.